Hello and welcome back my dear friends. जिस तरह से multiplication में हम लोग स्पेसिफिक और जनरल टेक्निक्स देखते हैं वैदिक गणित में, बिल्कुल उसी तरह DIVISION में भी स्पेसिफिक और जनरल टेक्निक्स दोनों होते हैं DIVISION के। हालांकि स्पेसिफिक टेक्निक्स कुछ ही नंबर्स पर अप्लाई होते हैं, कुछ ही केसेस में अप्लाई होते हैं, लेकिन फिर भी हमें हमें इन्हें नकारना नहीं चाहिए, क्योंकि इनके यूज़ से आसानी से बहुत ही कम समय में हमें रिजल्ट मिल जाता है और ये कई केसेस में बहुत ही उपयोगी होते हैं। कई बार हम लोग मेंटल कैलकुलेशन भी कर पाते हैं ऐसे टेक्निक से। दूसरे टेक्निक होते हैं जनरल ट्रिक्स, जो किसी भी नंबर पर बराबर अप्लाई होते हैं। हम लोगों ने निखिलम DIVISION के ट्रिक्स देखे हैं, निखिलम DIVISION के एग्जाम्पल्स देखे हैं। हम लोगों ने जाना था कि निखिलम DIVISION तब यूज़ होता है जब डिवाइज़र बेस से छोटा नंबर हो, बेस के आसपास का बेस से कोई छोटा नंबर अगर होता है तो निखिलम DIVISION बहुत ही इजी मेथड है DIVISION करने का। अभी हम लोग पारवार्थ्य मेथड देखेंगे। अगर डिवाइज़र बेस से थोड़ा सा बड़ा नंबर है तो पारवार्थ्य मेथड बहुत ही इजीली अप्लाई होता है। कई बार इस मेथड से हम लोग मेंटल कैलकुलेशन भी कर पाते हैं। Paravartya Yojayet ये वैदिक गणित का फोर्थ सूत्र है और इसका मतलब होता है ट्रांसपोज एंड अप्लाई, यानी कि डिजिट्स को परिवर्तन करके, परिवर्तित करके उनका इस्तेमाल करना, ट्रांसपोज एंड अप्लाई। इस चीज़ को हम लोग डिटेल में कुछ एग्जाम्पल्स के साथ समझेंगे। तो चलिए बिना किसी विलंब के पहले एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। One three four five four divide by one one two. तो इस केस में देखिए वन वन टू बेस से बड़ा नंबर है। इस केस में हमारा बेस होगा हंड्रेड और हंड्रेड और वन वन टू के बीच में कितना डिफरेंस है, ट्वेल्व का डिफरेंस है। Hundred twelve minus hundred is twelve, twelve का डिफरेंस है। तो इस डिफरेंस को हम लोग परिवर्तन करेंगे। पहले स्टेप कैसे होते हैं, हम लोग पहले हम लोग देख लेंगे बेस में दो ज़ीरो है तो रिमाइंडर हाफ में हमें दो डिजिट्स मिलेंगे, यानी कि राइट हाफ में हम लोग दो डिजिट्स लिखेंगे। ये बिल्कुल निखिलम DIVISION की तरह ही सेम है। राइट साइड में दो डिजिट अलग कर दिए जाएंगे और कोसेंट हाफ होगा बीच में वन थ्री फोर और डिवाइजर हाफ होगा लेफ्ट हैंड साइड में वन वन टू।
अब हमें सबसे पहले देखना है बेस और डिवाइज़र के बीच का डिफरेंस कितना है। तो बेस और डिवाइज़र यानी कि one one two minus hundred is twelve. ये ट्वेल्व जो हम लोग का डिफरेंस है इसको हम लोग परिवर्तन करेंगे, इसको हम लोग ऑपोजिट ट्रांसपोज करेंगे, इसका साइन ऑपोजिट हो जाएगा। तो ये one two positive plus one plus two है, इसकी जगह हम लोग इसे माइनस वन माइनस टू कर देंगे। इसको हम लोगों ने सिंपली ट्रांसपोज किया है। अब ये ट्रांसपोज किया हुआ डिजिट को हम लोग अप्लाई करेंगे। इसी नंबर से हम लोग आगे मल्टीप्लिकेशन करते हुए बिल्कुल Nikhilam Division की तरह ही प्रोसेस आगे बढ़ेगा और हम लोग क्वोशेंट और रिमाइंडर निकालेंगे। अगर आप लोगों ने Nikhilam Division के वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन में क्लिक करके ज़रूर देख लें, उससे ये चीज़ बहुत ही आसान और बहुत ही क्लियर हो जाएगी। बिल्कुल Nikhilam Division की तरह ही पहला डिजिट क्वोशेंट हाफ का पहला डिजिट एज it is नीचे पुल करेंगे हम लोग, तो वन नीचे आ जाता है एज it is. अब ये वन जो डिजिट है इसे हम लोग ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि वन ट्रांसपोज डिजिट कौन कौन सा है, माइनस वन माइनस टू। ये लोग ये माइनस वन माइनस टू यानी ये विंकुलम डिजिट्स है, ये वन बार या टू बार के रूप में भी लिखे जा सकते हैं। हम लोग किस तरीके से इसे डिनोट करेंगे ये हम लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। माइनस वन माइनस टू भी लिख सकते हैं या वन बार टू बार भी लिखा जा सकता है। हमें ये समझना है कि ये नेगेटिव डिजिट्स हैं। तो अब वन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, one into minus one is minus one और one into minus two is minus two. Okay, second step बिल्कुल सिंपल है। सेकेंड लाइन के नंबर्स को हम लोग ऐड सब्ट्रैक्ट जो भी करना है कर देंगे, सिंपल कैलकुलेशन करना है। तो थ्री माइनस वन हो जाता है टू। अब ये टू को हम लोग फिर से ट्रांसपोज डिजिट्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus two minus four, two into minus one minus two, two into minus two minus four. Third line को वापस ऐड सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो हमें ज़ीरो मिलेगा, four minus two minus two is zero. अब इस जीरो को मल्टीप्लाई कीजिए ट्रांसपोज डिजिट से तो हमें मिलेगा ज़ीरो ज़ीरो। सारे डिजिट्स को हम लोगों ने कवर अप कर लिया है, आगे हमें मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, सिंपल एडिशन सब्ट्रैक्शन से ही काम बन जाएगा। तो सिंपल कैलकुलेशन कर देते हैं, five minus four is one and four plus zero is four. तो अल्टीमेटली हमें क्या मिला, हमें कोसेंट मिला वन टू ज़ीरो और रिमाइंडर हमें मिला वन फोर फोर्टीन। तो कोसेंट हमारा होता है हंड्रेड एंड ट्वेंटी, रिमाइंडर होता है फोर्टीन।
बड़ी आसानी से ये चीज़ आ गई है। अगर हम लोग इसे मेंटली भी करना चाहें तो बिल्कुल कर पाएंगे, बहुत ही आसान है। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। Divide four nine seven three four two by one two one. तो बिल्कुल पहले की तरह ये वन टू वन का बेस होगा हंड्रेड, हंड्रेड में दो ज़ीरो है तो राइट साइड से दो डिजिट को हम लोग रिमाइंडर हाफ की तरफ लिखेंगे और बाकी सारे डिजिट्स आएंगे कोसेंट हाफ में। डिफरेंस देख लेते हैं। डिवाइज़र और बेस का डिफरेंस होता है one two one minus hundred is twenty one. Twenty one को हम लोग ट्रांसपोज करेंगे, हो जाएगा माइनस टू माइनस वन या फिर टू बार वन बार। बाकी स्टेप्स Nikhilam Division की तरह ही रहेंगे। फर्स्ट डिजिट कोसेंट हाफ का first digit left most digit as it is नीचे आ जाएगा और ये फोर को हम लोग इन ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हो जाएगा माइनस टू से मल्टीप्लाई और फोर हो जाएगा माइनस वन से मल्टीप्लाई, जो कि हमें देगा minus eight minus four. Second step में सिंपल सब्ट्रैक्शन करना है, nine minus eight is one. अब इस वन को ट्रांसपोज डिजिट्स के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो कि हमें देगा minus two minus one. Third step में सिंपल कैलकुलेशन कर दीजिए, seven minus four minus two is one. इस वन को फिर से ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई कीजिए, हो जाता है minus two minus one. Fourth step में भी एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है, हमें मिलेगा ज़ीरो। ज़ीरो को हम लोग ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि हमें देगा ज़ीरो ज़ीरो। अब हम लोगों ने लास्ट डिजिट तक मल्टीप्लिकेशन कर दिया है, आगे मल्टीप्लिकेशन की ज़रूरत नहीं है, यहीं पे स्टॉप करेंगे। अभी हमें सिर्फ एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है, तो हमें रिमाइंडर हाफ में मिलता है four minus one is three and two plus zero is two. तो अल्टीमेटली कोसेंट हमारा होता है फोर डबल वन ज़ीरो और रिमाइंडर होता है थर्टी टू। अब इसी चीज़ को अगर आप लोग डेसिमल में करने करना चाहो तो सिंपल है, कुछ नहीं है। यहाँ पे हम लोग पॉइंट लगा देंगे, रिमाइंडर हाफ के इस बॉर्डर लाइन पर हम लोग पॉइंट लगा देंगे। ये डेसिमल पॉइंट है तो ऊपर डिविडेंड में ज़ीरो लग जाएगा और फर्दर मल्टीप्लिकेशन करते हुए हम लोग डेसिमल में आंसर निकाल सकते हैं। इस चीज़ को हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे आगे। अभी हम लोग एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Divide three six five two zero nine eight one by one double three.
तो इसमें भी बेस हमारा हंड्रेड ही है, दो ज़ीरो है, तो डिविडेंड के राइट साइड के दो डिजिट्स को हम लोग रिमाइंडर हाफ में करे रखेंगे, बाकी सारे डिजिट्स कोसेंट हाफ में हो जाएंगे। तो हमें मिलेगा कोसेंट हाफ में हमें मिलेगा three six five two zero nine और रिमाइंडर हाफ में होगा एटी वन और डिवाइज़र हमारा one hundred and thirty three है। तो सिंपल हंड्रेड थर्टी थ्री का हंड्रेड से थर्टी थ्री डिफरेंस होता है, तो इसको हम लोग ट्रांसपोज कर देंगे तो लिखे और होगा माइनस थ्री माइनस थ्री। इसे हम लोग ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर हमारे पास सिंपल एक आ रहा है कि आ, पेज के पेज से थोड़ा सा बड़ा नंबर है हंड्रेड थर्टी थ्री है, तो वन को हटा दीजिए, थ्री थ्री लिख दीजिए और थ्री थ्री का ट्रांसपोज डिजिट ले लीजिए जो कि होता है negative three negative three. As it is पहला rule as it is apply होता है, first digit as it is नीचे आ जाएगा थ्री। थ्री को हम लोग बाकी दोनों डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्रांसपोज हुए हुए दोनों डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus nine minus nine. Second line को हम लोग ऐड सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, six minus nine is minus three. फिर से हमारे पास माइनस थ्री है। अब इस माइनस थ्री को हम लोग को माइनस थ्री और माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि माइनस माइनस प्लस हो जाता है और three three is nine and nine. Third line में एडिशन सब्ट्रैक्शन कर देते हैं, minus nine plus nine cut जाएगा, फाइव रिमेनिंग है और फाइव को अब हम लोग ट्रांसपोज किए हुए डिजिट्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus fifteen and minus fifteen. Fourth line में एडिशन सब्ट्रैक्शन करते हैं, nine plus two is eleven, minus fifteen is minus four. अब इस माइनस फोर को हम लोग को ये ट्रांसपोज किए हुए डिजिट्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो साइन हमारा पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है और फोर थ्री से ट्वेल्व है तो दो बार हमें ट्वेल्व एंड ट्वेल्व मिलेगा। फिफ्थ लाइन के कैलकुलेशन कर लेते हैं, minus fifteen plus twelve is minus three, फिर से माइनस थ्री हमें मिला है तो इसे हम लोग ट्रांसपोज डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा nine and nine. Next line का एडिशन सब्ट्रैक्शन कर देते हैं, twelve plus nine is twenty one plus nine is thirty. इस थर्टी को अब हमें मल्टीप्लाई करना है माइनस थ्री और माइनस थ्री से, तो हमें मिलेगा माइनस नाइन्टी माइनस नाइन्टी। आगे का कैलकुलेशन कर लेते हैं तो हमें मिलता है ninety minus nine is eighty one minus eight is seventy three और ninety minus one is eighty nine.
अब यहाँ पे जो कोसेंट और रिमाइंडर मिल रहा है कुछ अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन इसमें बिल्कुल भी अजीब मानने वाला कुछ नहीं है। इसे हम लोग आगे प्रोसेसिंग करेंगे तो यह फटाफट सॉर्ट आउट हो जाएगा। बैलेंसिंग टेक्निक हम लोगों ने देखे थे पिछले के कुछ एपिसोड्स में, हम लोग बैलेंसिंग टेक्निक्स को देखा है। तो अभी हम लोग कोसेंट हाफ और रिमाइंडर हाफ को बैलेंसिंग करेंगे। कोसेंट हाफ को बैलेंसिंग करते हैं, सबसे पहले राइट हैंड साइड से शुरू करेंगे। Zero as it is zero रह जाएगा, थ्री जुड़ जाएगा माइनस थ्री के साथ, तो three plus three minus three हो जाता है zero. Okay, next digit minus four single digit है तो इसको हम लोग फोर बार लिख देते हैं। नेक्स्ट डिजिट फाइव है, सिंगल डिजिट है, एज it is लिख देते हैं। Next digit three minus three है तो इसे हम लोग थ्री बार लिखेंगे और लास्ट में हमारे पास थ्री है, इसे एज it is लिख देते हैं। अब यहाँ पे हमें दो विनकुलम डिजिट्स मिल रहे हैं। विनकुलम डिजिट्स को हम लोग को नॉर्मल डिजिट में चेंज करना आता है, ये चीज़ हम लोगों ने ऑलरेडी विनकुलम के सेक्शंस में सीख लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए आई बटन में क्लिक करके प्लीज़ देख लें। विनकुलम एक बहुत ही आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है वैदिक गणित की। तो विनकुलम रूल्स यूज़ करके इसे नॉर्मल फॉर्म में चेंज करते हैं। ज़ीरो एज it is रह जाएंगे, दोनों दोनों ज़ीरो एज it is रह जाएंगे। फोर को फोर का कॉम्प्लीमेंट लेंगे हम लोग, ten minus four is six हो जाएगा। और जब हम लोग विनकुलम साइन हटा रहे हैं तो इसके पास का डिजिट माइनस वन हो जाएगा, तो फाइव हो जाएगा फोर। फिर से थ्री बार को हम लोग टेंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे, हो जाएगा सेवन और टू थ्री हो जाएगा टू, एक डिजिट घट जाएगा ये जब विनकुलम साइन हटा रहे हैं तो। ओके, तो हमारा फाइनल रिजल्ट आता है two seven four six double zero. बिल्कुल इसी तरह रिमाइंडर हाफ में देखिए, नाइन एज it is रह जाता है, minus eight minus seventy three, minus eight minus seventy three हो जाता है माइनस एटी वन। तो अब हमें यहाँ पे मिला है माइनस एट वन नाइन। लेकिन अब एक और समस्या यहाँ पे आ रही है, रिमाइंडर नेगेटिव मिल रहा है हम लोग को minus eight hundred and nineteen. Remainder negative कैसे हो सकता है? रिमाइंडर तो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। खैर ये वैदिक गणित में आ सकता है, लेकिन फिर भी ये सही नहीं है, इसे हमें पॉजिटिव करना है। तो अब इसे एट वन नाइन को हम लोग पॉजिटिव कैसे कर सकते हैं? हमें ये समझना है कि ये एट वन नाइन जो माइनस में आ रहा है, यानी कि एट हंड्रेड नाइनटीन नंबर नीचे है, हम लोग नेगेटिव की तरफ तरफ है हम लोग, यानी कि हमें इसे पॉजिटिव बनाने के लिए या तो हमें एट हंड्रेड नाइनटीन या फिर एट हंड्रेड नाइनटीन से बड़ा कोई नंबर चाहिए।
तो एक सौ तैंतीस के टेबल में आठ सौ उन्नीस या आठ सौ उन्नीस से बड़ा नंबर कहाँ आ सकता है, ये हमें देखना है। तो थोड़ा सा ये ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, थोड़ा सा लॉजिक लगाने से या थोड़ा सा सिंपल कैलकुलेशन करने से हम लोग को समझ में आ रहा है कि एक सौ तैंतीस को अगर हम लोग सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिलता है नाइन हंड्रेड थर्टी वन। अब अगर ये नाइन हंड्रेड थर्टी वन हम रिमाइंडर में ऐड करते हैं, जो एट हंड्रेड नाइनटीन हम लोग का रिमाइंडर है उसमें हम लोग अगर nine hundred thirty one add करते हैं तो हमें एक पॉजिटिव नंबर मिल जाएगा। और ये नाइन हंड्रेड थर्टी वन हमें कहाँ से मिला? हंड्रेड थर्टी थ्री को सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई करने से मिला, यानी कि इस सेवन को हमें कोसेंट से डिक्रीज़ करना है। यानी कि वन थर्टी थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करने से हमें नाइन हंड्रेड थर्टी वन मिला है और ये सेवन जो है ये हम लोगों ने कोसेंट हाफ से निकाला है। कोसेंट से हम लोगों ने कुछ नंबर मांगे, नाइन हंड्रेड थर्टी वन नंबर मांगे, वो हम लोगों ने रिमाइंडर में ऐड कर दिए और सेवन को हम लोग कोसेंट को उसी रिस्पेक्ट में घटा देंगे। तो कोसेंट हमारा है two seven four six zero zero, इसमें अगर हम लोग सेवन घटा देते हैं तो हमें मिलेगा two seven four five nine three. ये हमारा एक्चुअल कोसेंट होगा। और seven into one hundred and thirty three जो कि होता है nine hundred and thirty one, इसे हम लोग रिमाइंडर के साथ ऐड करेंगे जिससे कि हमें एक पॉजिटिव रिमाइंडर मिल जाएगा। यानी कि nine hundred and thirty one minus eight hundred and nineteen होता है डबल वन टू और कोसेंट हमारा होता है, एक्चुअल कोसेंट होता है two seven four five nine three और एक्चुअल रिमाइंडर होता है हंड्रेड एंड ट्वेल्व। इस टाइप के केस हम लोगों ने Nikhilam Division में भी देखे थे। उसमें हम लोगों को रिमाइंडर ज़्यादा मिलता था तो हम लोग रिमाइंडर से कुछ डिजिट्स पूल करके जितने की हम लोग के बनते हैं, डिवाइज़र से मल्टीप्लाई करके जितने की बनते हैं उतने हम लोग पूल करके कोसेंट में ऐड कर देते थे और रिमाइंडर साइड से सब्ट्रैक्ट कर देते थे। इस केस में ठीक उल्टा होता है, कोसेंट रिमाइंडर क्योंकि हमें छोटे नंबर मिल रहे हैं, नेगेटिव नंबर्स मिल रहे हैं, तो हम लोग कोसेंट से खींच के रिमाइंडर में ऐड करेंगे और रिमाइंडर को पॉजिटिव करेंगे, कोसेंट को घटा देंगे। चीज़ एक ही है, बहुत आसान है, लेकिन हाँ मैथ्स प्रैक्टिस से ही समझ में आती है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं।
Divide two one three four six two eight by one zero one three. इस केस में हमें फोर डिजिट डिवाइज़र मिला है, वन ज़ीरो वन थ्री हमारा डिवाइज़र है, तो ये सबसे पास का बेस होगा थाउजेंड, जिसमें कि तीन ज़ीरोज़ है, तो रिमाइंडर साइड में हम लोग तीन डिजिट्स रखेंगे, बाकी सारे कोसेंट हाफ में आएंगे। थाउजेंड हमारा बेस है, one zero one three minus thousand is zero one three. यहाँ पे एक चीज़ देखिए, हम लोगों ने ज़ीरो वन थ्री लिखा है क्योंकि हमारे बेस में तीन ज़ीरो हैं, तो जो डिजिट हम लोग ट्रांसपोज कर रहे हैं उनमें भी तीन डिजिट्स होने ही चाहिए, इसलिए हम लोग ज़ीरो को बिल्कुल अवॉइड नहीं करेंगे, ज़ीरो को ध्यान में रखेंगे। बाकी process as it is same है। फर्स्ट डिजिट को पुल कीजिए, टू ड्रॉप हो जाएगा, टू को हम लोग तीनों ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे। ज़ीरो को कभी माइनस लिखने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ज़ीरो माइनस हो ना हो doesn't matter, zero is never a negative number. ठीक है, तो टू को हम लोग ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, हमें मिलेगा zero, two minus one is minus two and two into minus three is minus six. Second line को कैलकुलेट कर लेते हैं, one plus zero is one. अब वन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे zero minus one minus three से, तो हमें मिलेगा zero minus one minus three. Third line का कैलकुलेशन कर लेते हैं, हमें फिर से वन मिल रहा है, तो इसे ट्रांसपोज डिजिट के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, हमें वापस मिलता है zero minus one minus three. Fourth line के डिजिट्स को हम लोग कैलकुलेट कर देते हैं तो हमें मिलता है four minus six minus one is minus three. अब इसे वापस ट्रांसपोज डिजिट के साथ मल्टीप्लाई कीजिए तो हमें मिलेगा minus three into zero is zero, minus three into minus one is three, minus three into minus three is nine. Okay, तो अब रिमाइंडर साइड का सिंपल कैलकुलेशन कर देते हैं, हमें मिलेगा टू, टू और सेवनटीन। तो हमें रिमाइंडर हाफ मिल रहा है two one one three bar. इस थ्री बार को हटाने के लिए हमें विनकुलम रूल्स को अप्लाई करना है, तो हमें मिलेगा ten minus three is seven, one हो जाएगा ज़ीरो और टू वन रह जाएगा एज it is. तो कोसेंट हुआ two one zero seven. Remainder होता है three two three seven. Balancing किया है, कुछ नहीं किया है, वन को कैरी ओवर किया है टू के साथ और हो जाता है टू थ्री सेवन। लेकिन अगर अब इसे हमें डेसिमल में करना है तो हम क्या करेंगे, इसे फर्दर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे पॉइंट रखेंगे, जब हम लोगों ने कोसेंट में पॉइंट ऐड कर दिया है तो हम लोग जितने चाहे रिमाइंडर साइड में ज़ीरो डाल सकते हैं। तो एक ज़ीरो लगा दीजिए, एक ज़ीरो लगा के फर्दर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा टू को हम लोग ट्रांसपोज डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, हमें मिलेगा zero minus two minus six. Further calculation कर लेते हैं तो हमें मिलता है टू, टू रह जाता है, वापस एक ज़ीरो लगा दीजिए, इस टू को वापस ट्रांसपोज डिजिट के साथ मल्टीप्लाई कीजिए तो हमें मिलेगा zero minus two minus six. Further calculation कर लेते हैं, nine plus eight is seventeen minus two is fifteen. अब इस फिफ्टीन को हम लोग फर्दर मल्टीप्लाई करेंगे, वापस एक ज़ीरो लगा देंगे और फिफ्टीन को फर्दर मल्टीप्लाई करेंगे तो fifteen zero ज़ा zero, fifteen minus one is minus fifteen और fifteen minus three is minus forty five. इस तरीके से जितने डिजिट आपको चाहिए डेसिमल के बाद आप ज़ीरो ऐड करके निकाल सकते हैं। ज़ीरो ऐड करते जाइए, डिजिट्स निकलते जाएंगे। अभी हम लोग सिंपल कैलकुलेशन कर देते हैं। तो हमें यहाँ पे विनकुलम डिजिट मिल रहे हैं, हमें मिल रहे हैं two three four zero bar five bar five bar. अब इन विनकुलम डिजिट्स को हम लोग नॉर्मल डिजिट्स में चेंज कर देंगे। Ten minus five will be five, nine minus five will be four, nine minus zero will be nine, four घट के हो जाएगा थ्री और twenty three as it is रह जाएगा। तो हमारा ओवरऑल क्वोशेंट होता है two one zero seven point two three three nine four five. इस तरीके से हम लोग को जितने डिजिट चाहिए पॉइंट के बाद हम लोग आराम से निकाल सकते हैं। क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो आज के वीडियो में इतना ही। एक और एपिसोड हम लोग देखेंगे Paravartya Division का, जिसमें हम लोग कुछ और डिटेल में कुछ और एग्जाम्पल्स को देखेंगे। लेकिन एक चीज़ हमें समझनी चाहिए कि Paravartya Division के ट्रिक को हम लोग तभी यूज़ करेंगे जब डिवाइज़र साइड का नंबर बेस से थोड़ा बड़ा हो और उसमें digits zero one two three type के छोटे डिजिट्स हों। और ये भी कोशिश करें कि डिविडेंड में भी डिजिट्स छोटे हों। तो छोटे डिजिट जब होते हैं तब हम लोग के कैलकुलेशन थोड़े आसान रहते हैं। लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि Paravartya Division को हम लोग अवॉइड ना करें। इसके इतने सारे लिमिटेशंस हैं, फिर भी इसे अवॉइड ना करें क्योंकि वैदिक अलजेब्रा में इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। बहुत इम्पॉर्टेंट है वैदिक अलजेब्रा के लिए Paravartya Division. बहुत आसानी से हम लोग वैदिक अलजेब्रा के इक्वेशंस को, डिविजन्स को सॉल्व कर सकते हैं पारवर्त्य रूल यूज़ करके। अगले कुछ एपिसोड्स में हम लोग देखेंगे इस चीज़ को, इसलिए हमें इसे अवॉइड बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
अभी के लिए बस इतना ही। हर बार की तरह वक्त हो गया है प्रैक्टिस सेट का। आप लोग मैथ्स के वीडियोस देखें, समझें, लेकिन उन्हें प्रैक्टिस ना करें तो कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो इसीलिए हर बार की तरह इस बार भी ये रहे आपके लिए प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए और अपने कमेंट्स, अपने अनुभव, अपने सजेशंस मेरे साथ शेयर कीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। बाकी और वीडियोस देखने के लिए, हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए और ज्ञान की बहुत सारी बातें सीखने के लिए प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मिल सके हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले। अगर आप अपने आज के वीडियो से कुछ जाना हो, कुछ सीखा हो, कुछ इंटरेस्टिंग लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ, जिस किसी को भी मैथ्स के वीडियोस की ज़रूरत हो, मैथ्स इजी मैथ्स के ट्रिक्स की ज़रूरत हो, उनके साथ ज़रूर ज़रूर शेयर करें। वीडियो को प्लीज़ एक थम्स अप दें ताकि ऐसी वीडियोस बनाने में हमें भी मज़ा आता रहे। अभी के लिए बस इतना ही कहूँगी, keep practicing, stay healthy, stay home and stay safe. Thank you for watching.